एक खिलौने वाला ने अपने बेटे को खिलौना बनाने की कला सिखाने का निश्चय किया। वह बड़ा होकर खिलौने वाला ही बना। दोनों अब साथ में अपने खिलौने बेचने बाजार जाते। पिताजी के खिलौने डेढ़ दो सौ रुपये में बिकते पर बेटे के खिलौने का मूल्य पाँच छः रुपये से ज़्यादा ना मिलते। बाजार से आने के बाद खिलौने वाले अपने बेटे को पास बिठाता और खिलौने बनाने में हुई त्रुटि के बारे में बताता और अगले दिन उस गलती को सुधारने के लिए समझाता। ये क्रम बहुत सालों तक चला। लड़का काफी समझदार था, वह अपनी निर्माण कला में सुधार करने का प्रयत्न करता रहा। कुछ समय बाद उस लड़के के खिलौने भी डेढ़ सौ रुपये तक बिकने लगे। खिलौने वाला अब भी अपने बेटे को उसी तरह समझाता और खिलौने बनाने में होने वाली गलती के बारे में अपने बेटे को बताता। बेटे ने अपनी निर्माण कला पर और भी अधिक ध्यान दिया और उसकी निर्माण कला और भी अधिक निखारने लगी। अब खिलौने वाले के बेटे के खिलौने चार पाँच सौ रुपये तक बिकने लगे। बेटे की निर्माण कला को सुधारने का क्रम खिलौने वाले ने अब भी बंद नहीं किया। एक दिन बेटे ने झुंझला कर कहा, आप तो कमियां निकालना बंद ही नहीं करते। मेरी निर्माण कला अब तो आपसे भी बेहतर हो गई है। मुझे मेरे खिलौने के लिए चार पाँच सौ रुपये तक मिल जाते हैं, लेकिन आपके खिलौने के मूल्य अब भी दो अढ़ाई सौ रुपये ही है। खिलौने वाले ने अपने बेटे को समझाते हुए कहा, बेटा, जब मैं तुम्हारी उम्र का था तब मुझे मेरी निर्माण कला का अहंकार हो गया था और फिर मैंने अपनी निर्माण कला में सुधार की बात छोड़ दी। तब से मेरी प्रगति रुक गई और मैं दो सौ रुपये से अधिक के खिलौने ना बना सका। अपनी गलतियों को समझने और उसे सुधारने के लिए हमेशा तैयार रहो ताकि बहुमूल्य खिलौने बनाने वाले श्रेष्ठ खिलौने वालों की श्रेणी में पहुंच सको। योजक चिन्ह। सीख, अपनी निर्माण कला पर अहंकार न करें।